नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं हमेशा के लिए आपके लिए general knowledge के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित होंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ये जो वीडियो है दोस्तों वो केवल डिफेंस के एग्जाम जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। तो दोस्तों अगर आप इन भर्तियों की तैयारी कर रहे हैं, आप डिफेंस में भर्ती होना चाहते हैं, तो आपको हमारे Channel को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि हम अपने Channel पर आपके लिए इसी तरह से वीडियोस लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, यहाँ पर दोस्तों मैं आपके लिए समझा रहा हूँ इंडिया जीके। तो इंडिया जीके के ये दस क्वेश्चन हैं। तो यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है आपका, सब्जी उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सब्जी उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, द्वितीय स्थान। मतलब सब्जी उत्पादन में भारत का वर्ल्ड में सेकंड नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, भारत का कौन सा राज्य जूट का प्रमुख उत्पादक है? भारत का कौन सा राज्य जूट का प्रमुख उत्पादक है? तो ऑप्शन हैं आपके, option A Himachal Pradesh, option B Bihar, option C Paschim Bengal and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा option C Paschim Bengal. Next question आता है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? भारत में सबसे ज़्यादा चाय कहाँ पैदा होती है? ठीक है, तो ऑप्शन है आपके, option A Darjeeling, option B Jorhat, option C Nilgiri and option D होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए दार्जिलिंग। जी हाँ दोस्तों, दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में स्थित है और दार्जिलिंग भारत का सबसे ज़्यादा चाय उत्पादन दार्जिलिंग में ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत के सबसे बड़ा कहवा उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा कहवा उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन हैं आपके तमिलनाडु, ऑप्शन बी नई Delhi, option C Karnataka and option D है आपका महाराष्ट्र। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर होगा आपका option C Karnataka. Next question आता है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत के सबसे बड़ा भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? मतलब भारत में सबसे ज़्यादा गन्ना किस राज्य में उत्पादन किया जाता है? ऑप्शन हैं आपके, option A Uttar Pradesh, option B Maharashtra, option C Rajasthan and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा मतलब नंबर वन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे Telegram Channel और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत में प्राकृतिक रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? भारत में प्राकृतिक रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? ऑप्शन है आपके option A Kerala, option B Uttar Pradesh, option C Karnataka and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है option A Kerala. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत में स्वच्छ जलीय मछली का उत्पादन सबसे बड़ा उत्पादन राज्य है। भारत में स्वच्छ जलीय मछली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके option A Karnataka, option B Gujarat, option C Maharashtra and option D है आपका पश्चिम बंगाल। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है option D Paschim Bengal. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत में दूध उत्पादन में अग्रणी राज्य है। मतलब भारत में दूध सबसे ज़्यादा किस राज्य में उत्पादन किया जाता है? ऑप्शन है आपके option A Uttarakhand, option B Jammu Kashmir, option C Uttar Pradesh and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा option C Uttar Pradesh. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का सबसे भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य कौन सा है? भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके option A Paschim Bengal, option B Uttarakhand, option C Bihar and option D Madhya Pradesh. तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा option A Paschim Bengal. Next question है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा जो दस नंबर क्वेश्चन, भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? मतलब भारत में सबसे ज़्यादा गेहूं किस राज्य में उत्पादन किया जाता है? ऑप्शन है आपके option A Uttar Pradesh, option B Tamil Nadu, option C Punjab and option D होगा आपका मध्य प्रदेश। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के वीडियो के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you for watching और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए जॉब नोटिफिकेशन के साथ साथ general knowledge और करंट अफेयर्स की वीडियोस लेकर आता रहता हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकते हैं। और दोस्तों मैं अपने चैनल पर डिफेंस की तैयारी कराता हूं। अगर आप चाहें, अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं किसी भी C R P F, I T B P, B S F, army, air force, navy या और किसी डिफेंस के एग्जाम्स की आप तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए ये जो चैनल है बहुत ही अच्छा चैनल है। यहाँ पर मैं केवल डिफेंस के चैनल एग्जाम्स के लिए ही वीडियो बनाता हूँ। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।